नमस्कार। माँ बहुत सीमित है अपने ही शब्दों में, लेकिन बहुत विस्तृत है अपने अर्थों में। मातृ दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। शुद्ध बुद्ध ममतामयी माँ की महिमा का पहला ककहरा भी मुझे जब जाकर समझ में आया जब मैं खुद माँ बनी, और अब कहीं जब वो माँ इस दुनिया में नहीं है तो बूझ पाई हूँ उस माँ की पूरी की पूरी बार घड़ी। आज जान पाई हूँ कि माँ का बच्चे से संबंध सिर्फ शरीर का नहीं होता, यह तो भावों का बंधन है। वैचारिक पृष्ठभूमि पर पला बढ़ा एक सांस्कृतिक संबंध है जो एक नहीं, दो नहीं, पीढ़ियों तक प्रवाहित होता रहता है। यह तो सांसों का बंधन है। बच्चा अपनी पहली सांस माँ की कोख में ही लेता है और तब से माँ के साथ उसका वह अटूट संबंध जुड़ जाता है जो मरते दम तक जुड़ा ही रहता है। कहा जाता है कि माँ दुनिया का एकमात्र ऐसा शब्द है जिसे किसी परिभाषा में बांधा नहीं जा सकता, क्योंकि ये शब्द नहीं है, ये शब्द है ही नहीं, यह तो एहसास है, इसलिए स्वयं सिद्ध है। माँ महावाक्य है। माँ वह है जो हमारा परिचय हमसे करवाती है। माँ शब्द संपूर्ण सृष्टि को आत्मसात किए हुए है। इस धरती, आकाश एवं स्वयं में सारी कायनात समेटे हुए है। सच तो यह है कि इस स्वरूप, भगवान स्वरूप, इस शब्द में संपूर्ण ब्रह्मांड, सृष्टि की उत्पत्ति के समस्त रहस्य और न जाने कितने कितने और न जाने कैसे कैसे रहस्य समाये हुए हैं। कल आप सबने मदर्स डे मनाया, खूब अपनी माँ पर ममता बरसाई, खूब आपके बच्चों ने आप पर ममता उंडेली होगी। इस मातृ दिवस पर मैं आपके साथ विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित एक ऐसे एकांकी ममता का विष, उसकी कहानी साझा करने जा रही हूँ। इस एकांकी की कहानी यूं है कि इसमें माँ की ममता की अत्यधिकता, अति का दुष्परिणाम चित्रित किया गया है, जो ममता विष का रूप धारण कर लेती है।
और वह माँ अपने एकमात्र पुत्र जो शेष बचा हुआ है उसके चौदह संतानों में से, उस पुत्र की रक्षा के लिए जो वो हमेशा खुद अपनी जान देने के लिए तत्पर होती है, स्वार्थ और ममता में ऐसी पागल हो जाती है कि केवल यह सोचकर कि उसका बीमार पुत्र यदि अच्छा हो गया तो वह भी अपने भाइयों के समान उसे छोड़कर हमेशा के लिए चला जाएगा, उसे दवा ही नहीं देती, जिससे वह बार बार रोगग्रस्त हो जाता है और ममता के इस विष के कारण मौत के मुंह की तरफ अग्रसर है। एकांकीकार ने तो मां के चरित्र को बड़े नाटकीय कौशल से कलंकित होने से बचा लिया, पर क्या वास्तविक जीवन में भी कोई ऐसा डॉक्टर आएगा जो हमारी ममता को विषैला होने से बचा ले? तो आइए सुनते हैं इस एकांकी ममता का विष की कहानी। होता यूं है कि एक मध्यम वर्गीय परिवार है, उसमें एक माता पिता हैं और उनका एक बच्चा है, सुशील उसका नाम है। सुशील तीन महीने से लगातार बीमार चल रहा है, उसे बुखार आता है। सुशील पढ़ने में बहुत होशियार है, वो पढ़ना लिखना चाहता है, पढ़ लिख कर बड़ा होकर वो डॉक्टर बनना चाहता है और डॉक्टर बनकर वो देश की सेवा करना चाहता है। एकांकी शुरू कुछ इस तरीके से होता है कि सुशील करहा रहा है, करहा कर वो अपनी माँ को आवाज लगाता है। माँ भागी भागी दौड़ी हुई उसके पास आती है। बच्चा सुशील उनसे पूछता है, माँ पिताजी ने मेरा कॉलेज का फॉर्म भर दिया है ना, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, मैं खूब पढ़ूंगा माँ, मैं ठीक हो जाऊंगा और मैं पढ़कर डॉक्टर बनूंगा, बहुत अच्छा डॉक्टर बनूंगा और बहुत अच्छा डॉक्टर बनकर मैं देश की सेवा करूंगा। जब माँ इस बात को सुनती है तो उसके दिल पे एक आघात सा पहुंचता है। क्यों आघात पहुंच रहा है? आघात ऐसे पहुंच रहा है कि हमें आगे एकांकीकार इस आघात का रहस्य बताता है कि क्यों वो एकदम इस बात को सुनकर एकदम सहम जाती है कि वो देश सेवा के लिए चला जाएगा। उनकी एक पड़ोसन है जिसका नाम चंद्रा है। चंद्रा आती है और पूछती है सुशील की माँ से कि सुशील की तबीयत कैसी है। माँ उसको सुशील की तबीयत के बारे में बताती है कि वो ठीक नहीं हो पा रहा है, बार बार उसे बुखार आ जाता है और वो तो चाहता है कि मैं जल्दी से ठीक हो जाऊं, पढ़ लिख कर डॉक्टर बनूं, देश की सेवा करूं।
और ये बात कहते कहते माँ अपनी जीवन की कहानी उसको बताती है कि बेटा मेरे चौदह पुत्र थे, एक नहीं चौदह पुत्र थे, और उन चौदह पुत्रों में से सब कोई विदेश चला गया, कोई देश की सेवा के लिए चला गया, कुछ परिस्थितियों के शिकार होकर मौत के मुंह में चले गए। अब मेरे पास केवल ये एक ही बेटा बचा है जिसका नाम है सुशील, और ये पढ़ लिख कर डॉक्टर बन के देश की सेवा करना चाहता है, ठीक नहीं हो पा रहा है। बहुत चिंता माँ अपनी दिखाती है उसको कि ये कैसे ठीक होगा, बहुत परेशान है। इतने में सुशील की आवाज आती है, माँ देखो मुझे बहुत सर्दी लग रही है, देखो मुझे फिर से जाड़ा लग रहा है, कपकपी छूट रही है, देखो माँ मुझे फिर से बुखार आ रहा है। माँ दौड़ी दौड़ी आती है, बहुत दुखी होती है कि कैसे मेरा बच्चा ठीक होगा, परेशान होती है, डॉक्टर को बुलाती है, डॉक्टर आता है, सुशील के पिताजी आते हैं और वो उस बच्चे का जो डॉक्टर है उस बच्चे का निरीक्षण करता है और वो बड़ा आश्चर्य में पड़ जाता है कि इस बच्चे को बार बार बुखार आ क्यों रहा है, जबकि मैं इसका उपचार बिल्कुल सही तरीके से कर रहा हूँ, सही दवाई दे रहा हूँ, और जो दवाई दे रहा हूँ उससे ये बच्चा ठीक भी हो जाता है, बच्चे में भी ठीक होने की इच्छा शक्ति है, उसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता भी जबरदस्त है, फिर ये बच्चा ठीक क्यों नहीं हो पा रहा है। पिताजी से बात करता है, पिताजी कहते हैं हम इसकी बहुत अच्छी देखभाल कर रहे हैं और दवा खुद इसकी माँ देती है, कोई और भी नहीं देता, हम तो बहुत अच्छी तरीके से सब कुछ कर रहे हैं। तो सब बड़े आश्चर्य में हैं पिताजी और डॉक्टर कि बच्चा ठीक क्यों नहीं हो रहा है। डॉक्टर डॉक्टर तो है ही, बहुत कुशल चिकित्सक है, लेकिन वो बहुत अच्छा मनोवैज्ञानिक भी है और अपने पेशे के प्रति बहुत ईमानदार और समर्पित है। वो मामले के तह में जाना चाहता है कि आखिर क्या बात है कि सुशील दवाइयों से अच्छा नहीं हो पा रहा है और रह रहकर उसे बार बार बुखार चढ़ा आता है, क्या बात है। तो वो एक प्लान बनाते हैं और सुशील के पिताजी से उस प्लान को शेयर करते हैं और पिताजी से कहते हैं कि आप किसी और को नहीं बताइएगा। वो उस दिन सुशील के घर पे ही ठहरते हैं और रात को मतलब 24 घंटे वो ये देखना चाहते हैं कि आखिर सुशील की दिनचर्या क्या है, क्या करता है सुशील, पूरे दिन क्या करता है। तो दिन भर तो डॉक्टर वहां रहते हैं, रात को भी वो चुपचाप उन्हीं के घर में रहते हैं, पास में ही बैठक है, उस बैठक में वो जागते रहते हैं और देखते रहते हैं कि आखिर क्या चीज ऐसी घट रही है कि ये बच्चा ठीक नहीं हो पाता। रात होती है और जैसे ही रात होती है तो पिताजी क्या, पिताजी और डॉक्टर दोनों साथ में बगल वाले कमरे में हैं। पिताजी क्या देखते हैं कि एक काली सी छाया सुशील के कमरे में प्रवेश करती है। वो फौरन डॉक्टर का कंधा हिलाकर और उस तरफ इशारा करते हैं। दोनों जने देखते हैं कि वो काली छाया सुशील के पलंग तक जाती है और सुशील के ऊपर जो चादर ढक रही है उस चादर को हटा देती है और साथ में जो खिड़की है उस खिड़की को खोल देती है और वहां से वो हवा अंदर आती है जो कि सुशील के लिए बहुत खतरनाक है। और फिर वो सुशील के पास रखी हुई एक टेबल है, जिस टेबल पे सुशील की सारी दवाएं रखी हैं, उस टेबल की तरफ बढ़ती है और वहां से दवाई की शीशी उठाती है और शीशी को उठा के और जो पास में वॉश बेसिन लगा हुआ है वहां जाती है और पूरी की पूरी दवाई वॉश बेसिन में उड़ेल देती है और उसको अंदर पानी भर के और उस टेबल पर रख देती है। दोनों जने बड़े आश्चर्यचकित होते हैं, पिताजी भी और डॉक्टर भी, ये क्या हो रहा है। और जैसे ही वो छाया मुड़ती है और वो देखते हैं कि ये छाया और कोई नहीं है, ये तो सुशील की माँ है। आश्चर्य से उनका मुंह खुला का खुला रह जाता है। पिताजी की तो आंखें विस्फारित हो जाती हैं, कहते हैं ये क्या, सुशील की माँ ये अपने बच्चे को बचा रही है, ये अपने बच्चे की हत्या कर रही है। डॉक्टर उनको रोक देता है और रोक कर वो उनको समझाने की कोशिश करता है, लेकिन उससे पहले वो फौरन उस कमरे में जाते हैं और जैसे वो उस कमरे में जाते हैं सुशील की माँ उन दोनों को देखती है और देखते ही वो चीख मार के बेहोश हो जाती है और धरती पर गिर पड़ती है। पिताजी कुछ कहने और सुनने और समझने की स्थिति में नहीं होते हैं। डॉक्टर उनको समझाता है, आप परेशान मत होइए, ये माँ की ममता है। असलियत में इनके अवचेतन मस्तिष्क में, अचेतन मस्तिष्क में सुशील की प्रति जो ममता है वो इस तरीके से इस तरीके से स्थापित हो चुकी है और वो डर, वो भय कि उनके तेरह बेटे उनको छोड़ के जा चुके हैं, कहीं सुशील भी उनको छोड़ के ना चला जाए। वो खुद भी नहीं जानती कि मैं कर क्या रही हूँ। अनजाने में वो ये सारा काम कर रही है क्योंकि वो सुशील को जाने नहीं देना चाहती। वो नहीं चाहती कि सुशील उनको छोड़कर जाए। और जब सुशील बार बार कहता मामा ठीक हो जाऊंगा तो मैं डॉक्टर बनूंगा, बड़ा होकर देश की सेवा करूंगा, तो उनके मन में ये भय बैठ गया है कि ये बेटा भी जब यदि ठीक हो गया तो ये मुझे छोड़कर चला जाएगा। और वो अपने बेटे को किसी हालत में अपने से दूर हो करना नहीं चाहते, इसलिए अनजाने में वो अपने बेटे की ही हत्या कर रही हैं। वो नहीं जानती मैं कर क्या रही हूँ, मेरा ये कृत्य इस बच्चे को मेरे से नहीं इस दुनिया से ही विदा कर देगा। वो नहीं समझ पाते। ये मनोवैज्ञानिक सत्य है, इस कहानी का मर्म है जो लेखक ने हमको समझाने की कोशिश की है।
तो देखा आपने, ममता जब स्वार्थ का रूप धारण कर लेती है तो वह विष के समान, विष के समान विनाशक हो जाती है। अतः मानवीय संवेदना स्वार्थपरक अंधी ममता के दुष्परिणाम का चित्रण कर विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित इस एकांकी में, जिसका नाम ममता का विष है, न केवल इस समस्या को उठाया है, वरन प्रभाकर जी ने इस समस्या का समाधान भी प्रस्तुत कर दिया है। क्या समाधान है पता? अति सर्वत्र वर्ज्यते। इस मातृ दिवस पर हम माओ को आत्मनिरीक्षण करना है। क्या हम मातृत्व के इस गुरुत्व दायित्व को अपने खुद के स्वार्थ से ऊपर उठकर संभाल पा रही हैं, या केवल अपनी संतान को अपने बुढ़ापे की लाठी या अपने ही किसी मकसद का हथियार बनाकर पाल रही हैं? क्या यह शब्द वो अर्थ, वो भाव दे पा रही हैं जो इस ममता मई और महिमा में मां शब्द से अपेक्षित है? क्या ममता, मां की ममता में अब भी वो ऊंचाई बच पाई है जो विशालकाय पर्वतों को सहर्ष झुकने पर विवश कर देता है? क्या उसकी ममता में अब भी समंदर की वो गहराई है जो धरती की तमाम मलिनता को भी अपने तहों में छुपाकर मुस्कुरा देती है? क्या वास्तव में हम अपने बच्चों को एक संतुलित संस्कार दे पा रहे हैं? बोल बोल कर नहीं, अपने क्रियाकलापों से। याद रखिए, और आप भी जानते हैं इस बात को अच्छी तरीके से, बच्चा हमको सुनता नहीं है, देखता है और देखकर हमारा अनुकरण करता है, वह उसी को ही सच मानता है। तो एक बार सोचना जरूर है कि हम अपनी संतति को अमृतमयी ममता से सींच रही हैं या फिर ममता का विष उन्हें पिला रही हैं। बस एक ही बात कहना चाहूंगी कि दुनिया की कोई भी चीज, कोई भी मतलब हर कुछ, सब कुछ, चाहे वो कोई भाव हो या कोई विचार हो, फिर चाहे वे वह मां की ममता ही क्यों ना हो, उसकी दिशा और दशा दोनों ही निर्देशित होनी चाहिए। होनी चाहिए मतलब होनी ही चाहिए। Thank you, thank you so much. यदि आपको मेरी ये कहानी कुछ भी समझा पाई हो, कहीं भी आपके हृदय को लगी हो, आप देख पा रही हो या देख पा रहे हो कि इसमें तनिक भी यथार्थता है, सच्चाई है, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं, मुझे सुधारें। हो सके तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे आपके और मेरी मन की यह बात हर जन तक पहुंचे। Thank you, thank you so much.